हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक तू मांसी स्टेडी चैनल दोस्तों आज हम लोग LCM और SCF का पार्ट टू पढ़ने वाली हैं पार्ट फर्ष्ट में मैंने आपको लासा और मासा से संबंदित सभी बेसिक प्वरंट्सों को पढ़ाया था और कुछ मैथपूर्ट सवालों को भी लगवाया था अगर आपने वो वीडियो ना देखा हो तो प्लीस उस वीडियो को पहले वाच कीजिएगा उसके बाद का ये वीडियो देखिएगा इससे आपको समझने में बहुत आसानी मिलेगी आज हम लोग भिन्नों से सम्मंदित कुछ सवालों को सीखेंगे और दसमलब संख्याओं से सम्मंदित LCM और SCM निकालना सीखेंगे और कुछ important question भी करेंगे तो आप पूरा वीडियो वहुत ध्यान से देखिएगा चलिए बट्टे अपने वीडियो में आगे और आज का प भिन्नों का LCM और SCF निकालने के लिए हम लोगों को सबसे पहले दो फार्मूलों को यात करना पड़ता है इसमें पहला फार्मूला हमारा लिखा है भिन्नों का LCM निकालना होगा तो हमें सबसे पहले अंसों का LCM निकालना पड़ेगा और उसके बाद हरों का LCM निकालना इस question का कहने का मतलब यह है जैसे हमारे पास यह question लिखा है इसमें हम लोगों को H.C.F. पूछा है मासा पूछा है तो हम लोग क्या कहरेंगे पहले यह answer लिखी है ना इस answer का पहले हम लोग H.C.F. निकालेंगे H.C.F. यह मतलब मासा मासा मतलब फ्रेंड्स वह बड़ी से बड़ी संख्या जो दी गई सभी संख्याओं से कट जाए या बिवाजित हो जाए तो वह हमारा मासा कहलाता है अब हमारी सबसे बड़ी संख्या यह क्या लिखी है 14, 42 और 21 अब हमें फ्रेंड्स ऐसी बड़ी संख सोदे से भी कट जाएगी 42 से भी कट जाएगी और 21 से भी कट जाएगी और हमें हरों का क्या निकालना है या फिर तो आप गुनंखंड विदी से करके 33 55 और 22 का निकाल लीजिए या मैं आपको एक एक सौट्रिक भी बताती हूं एक सौट्रिक है फिरेंट्स हम लोगों को थोड़ा सा दिमाग यह लगाना है कि यह तीनों संख्यां किस से कट रही है तो थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो यह हम लोगों को समझ में आ रहा है साफ साफ कि 33 55 और 22 यह हमारी 11 से कट रही है माच्टिया 15, 15 दूना 30, यह जो 30 निकला है न, यही हमारे 11 से क्या हो जाएगा, गुणा हो जाएगा, और जब गिमलोग 11 से गुणा करेंगे 30 का, तो कितना निकलेगा दोस्तों, 330 निकलेगा, यह हमारा क्या निकला आया, हरो का LCM निकला आया, यही तो पूछा था, अब हमे क्या करना है, दोनों कर निकल निकल के रख देना है, अब हमें 115 का LCM निकलने कितना निकला था, 7, और हरो का LCM निकलना है, कितना निकला, 330 निकला, यही हमारा Ü econom का क्या हो जाएगा, अंसर हो जाएगा समझ में आया दोस्तों हमने इस question को कैसे solve किया चलिए एक बार फिर से सीखते हैं सबसे पहले हम लोगों को question ने पूछा था इन सभी संख्याओं का HECF निका लिए और SCM निकालने के लिए हम लोगों को एक formula याद रखना पड़ता है अंसो का SCF बटे हरो का LCM अब अंसो का SCF मतलब बड़ी सी बड़ी संख्या जो हमारी तीनो संख्याओं से कट जाए वैं संख्या हमारी क्या निकली साथ निकली अब हमें हरो का LCM निकालना था अब हर का LC हम लोग कैसे निकालते हैं या फिर तो गुरन खंड विदी से निकाल लेंगे या फिर हम लोग अगर जल्दी करना चाहें तो ऐसी एक संख्या ढोंड लेंगे जो इन तीनों से कट रही हो ये सिर्फ कुछ कुश्यन में ही फॉलोगा जिसमें ऐसी कुछ संख्याओं लिखी होगी हर कुश्यन में हम लोग ऐसा काम नहीं कर सकती है लेकिन इसमें हो रहा तो हम लोगोंने कर लिया तो 11, 33, 14, 55, 55, 12, 22 इन तीनों का गुणा कर लिया पांस्तीया, पंध्रा दूनी, 30 और तीस कचे हम लोग 11 में गुणा करेंगे तो कितना Perchéunden 330 आएग़ यही अमारा इस कुश्यन का क्या हो गया answer हो गया 7 बटे 330 I hope आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा चलिए आंगे बढ़ते हो next question देखते है next question हमारा लिखा है 7 बटे 9 14 बटे 15 और 7 बटे 10 का HCF क्या होगा और HCF निकालने के लिए अभी मैंने आपको बताया क्या करना होगा पहले अंसो का HCF निकालेंगे और हरो का LCM निकालेंगे मतलब इन तीनो संख्याओं को हमें HCF निकालना होगा और इन तीनो संख्याओं का हमें LCM निकालना होगा तो हम लोगों को ऐसी संख्या ढूननी है जो 7 14 और साथ तीनों से कट रही हो तो हम लोगों साफ साफ दिख रही है यह हमारी क्या निकल आएगी साथ निकल आएगी अब हमें क्या चाहिए फ्रेंड्स हरो का LCM चाहिए अब 9, 15, 10 किसी एक संख्या से तो कॉट नहीं रहा है तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे अलग से LCM और LCM कैसे निकालेंगे गणान्खंड विदी से अब हम लोग 2 का 9 में भाग देंगे जाएगा नहीं न 15 हम झाएगा किस में जाएगा thunder में जाएगा अब किस से देंगे तीन से देंगे तीन तिर का नौ तीन पचे पंद्रे और पांच का पांच फिर से तीन से चला जाएगा तीन एकम तीन पांच का पांच अब किस से जाएगा फ्रेंड्स पांच से जाएगा पांच एकम पांच पांच एकम पांच तो हमारे य समझ में आया है फ्रेंट्स कितने असानी तरीके से हम लोगों ने पिन्नों का LCM और SCF निकालना सीख रहे हैं चलिए आंगे बढ़ते हो नेस्ट कुशन देखते हैं नेस्ट कुशन हमारा लिखा है 9 बटे 10, 12 बटे 25, 18 बटे 35, 21 बटे 40 का HCF क्या होगा तो SCM निकालने के लिए क्या करेंगे इन 4 का क्या निकालना है मैं SCF निकालना है और हर का क्या निकालना है LCM निकालना है ठीक है फ्रेंट्स अब क्या करेंगे ऐसी संख्या डूनेगे जो 9 से कटे, 12 से कटे, 18 से कटे और 21 से कटे वे हैं बड़ी से बड़ी संख्या हमारी होनी चाहिए तो ये तो friends हमें साब साब دिखरा है ये चारों संख्या किसके पाढ़े मारें हैं तीन के पाढ़े मारें हैं तो यह हमारे किस से कट जाएंगी, तीन से कट जाएंगी, तो इसका FCF हमारा क्या निकल आया, तीन निकल आया, अब हमें इन चारों का LCM निकालना है, इन चारों का LCM हम लोग गुणनखन विदी से निकाल लेंगे, 10, 25, 35 और 40, चलिए निकालते हैं, सबसे पहले किस से सकती है, तीक है, जब तक हमारा दोसी कटता है, तब तक हम लोग दोसी काटती है, जब दोसी नहीं कटता है, तब हम लोग दूसरी संक्या से काटती है, अब हमारे सारे दोसी कट गए, अब हम किस से काटेंगे, पांच से काटेंगे, पांच एकम, पांच, पच्चिस, पां से कट जाएगा पांच एक कम पांच कितना बचा साथ बचा अब किस से कटेगा फ्रेंड साथ से कट जाएगा सारे हमारे एक एक निकल आए तो हमारी ये वाज गुणन खंट हो गए अब क्या करेंगे इन सभी काम लोग गुणा करेंगे चलिए करिए दो दूनी चार चार बना 35, 40 और 35 का गुणा करेंगे दोस्तों तो कितना निकल के आएगा, 0 का 0, 5, 4 को 20 की 0, हासिल लगी 2, 4, 12 और 2, 14, तो हमारा आंसर क्या निकल के आया, 3 बटी 14, समझ में आया फ्रेंड्स, कितने आराम तरीके सम लोगों नहीं सारा कुशन सीख लिया, चलिए आंगे बढ़ते हैं, और नेस्ट कुशन सीखते हैं, नेस्ट कुशन हमारा लिखा है, ग्यारे बटी 14, 55 बटी 42, और 33 बटी 35, और 44 बटी 63 का LCM क्या होगा, और LCM हम लोग फ्रेंड्स कैसे निकालेंगे, अनसो का हमें क्या निकालना पड़ेगा, LCM निकालना पड़ेगा, और हरो का हमें क्या निकालना है, HCF निकालना है, मतलब जो हमारा पूछा होता है न, तो वे हमें उपर निकालना होता है, और बटे में दूसरी संख्या निकालनी पड़ती है, अगर LCM पूछा है, तो उपर LCM निकालेंगे, नीचे SCF निकाल लेंगे और अगर SCF कुछन ने पूछा है तो उपर हम लोग HCF निकाल लेंगे और नीचे हम लोग LCM निकाल लेंगे यही फार्मूला है बस हम लोगों को स्टैप से याद रखेंगे तो आराम से याद बना रहेगा ठीक है अब हम लोगों को क्या करना है इन सारों का हमें LCM निकालना है 11, 55, 33 और 44 का अब हम लोगों ने पहले कुश्यन में निकाल के रखा था कैसे निकाला था 11 हम लोगों ने कॉमा ले लिया था और जो संख्या कट रहे हैं था सारी काट देन थी 11, 11, 15, 55, 15, 33 और 11, 44 इन सभी संख्याओं का गुणा कर लिया था 15, 15, 15, 54, 60, 11 में जब इन लोग 60 का गुणा करेंगे तो कितना निकल के आएगा 60, 60 निकल के आएगा अब हमें हर का क्या चाहिए फ्रेंट, HCF चाहिए, HCF मतलब मासा अब हमें ये दो देखना है कि इन में से वह बड़ी से बड़ी संख्या क्या है जो सभी संख्याओं को काट दे 14, 42, 35 और 63 ये फ्रेंट किसे कट रही है ये हमारी साथ से कट जाएगी सादूनी, 14, सादूनी, 14, साच्छिंग, 42, साथपना, 35, साथने, 63 तो क्या निकल आया हमारा इसका HCF, साथ निकल आया, यही इस कुश्यन का आंसर हो गया कितने अच्छे तरीके से हम लोगों इस कुश्यन को सॉल्फ किया, वो भी बहुत सौट तरीके से और वो भी स्रिफ मिंटों में, अगर आप गुडण खन विदी से यही कुश्यन अगर सॉल्फ करते हैं, तो काफी बड़ा हो जाता और अगर आप HCM ऐसे निकाल लते, 14 करके, 42 करके, फिर ऐसे तो बहुत लंदी चला जाता हम लोगों ने सबसे सौट तरीके से कुश्यन को सॉल्फ किया और अपना अंसर निकाल लिया चलिए अंगे बढ़ते हो, नेस्ट कुश्यन देखते हैं नेस्ट कुश्यन हमारा क्या लिखा है? एक बटे तीन, दो बटे नो, पांच बटे छे, चार बटे 27 का LCM क्या होगा? इसको हम लोग कैसे सौल्फ करेंगे? सबसे पहले अंस का क्या निकालेंगे? LCM निकालेंगे और हर का क्या निकालेंगे, फ्रेंटS? SCF निकालेंगे अब अंस में क्या लिखा है? 20 को 20, यही मैंने आ लिख दिया, अब हम लोगों को क्या करना है? हर का HCF निकालना है, मतलब 3, 9, 6 और 27 का, अब हमें यह देखना है, यह 4 संख्यां किससे कट रही है? यह हमारे 3 से कट जाएंगी, तो इस कुश्यन का जो आंसा निकल के आया, अब हम लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा, चलिए आंगे बढ़ते हैं, अब हम लोग दसमलब वाली संख्याओं का LCM और SCF निकालना सीखेंगे, कुश्यन हमारा लिखा है, 6 दसमलब 3, 5 दसमलब 6, तथा 7 का SCF क्या होगा? इसको हम लोग कैसे solve करना है, इसका हमें मासा निकालना है, और मासा हम लोग कैसे निकालते हैं? वह बड़ी से बड़ी संख्याओं डूनते हैं, जो इन सभी संख्याओं से कट जाए, सबसे पहले हम लोग friends दसमलब लगाना ही भूल जाएंगे कि यहाँ पे कहीं दसमलब लगा है, क्या करेंगे वह संख्याओं डूनेंगे जो 33, 56 से कट जाए, तो ऐसी संख्याओं हमारी क्या है? वह हमारी साथ है, क्या है friends साथ है, अब हमें बस यह देखना है कि दसमलब कितने अंकों के बात लगा है, इसमें तो दसमलब लगा नहीं है, इसमें जो दसमलब लगा है, वह एक अंके बात लगा है, तो हम लोग जो दसमलब लगाएंगे ना, वह एक अंके बात लगा देंगे, बस यही हमार अनसर हो गया next question हमारा क्या लिखा है 2.4 जीरो 0.3 चिप 7.2 का HCF क्या होगा इसको हम लोग कैसे निकाल लेंगे इन सभी का हमें मासा निकालना है मासा के लिए बढ़ी से बढ़ी संर छ लुड़नी है जो इन सभी संख्याउं से कट जाए बड़ी से बड़ी संख्या फ्रेंट्स हमारी क्या हो जाएगी जो हमारी 24 से 36 से और बातर से कट जाए फिर हमारी ऐसे तो हमारी 6 भी निकल आएगी लेकिन हमें बड़ी से बड़ी संख्या डूणनी है तो बड़ी से बड़ी संख्या क्या निकल आएगी 12 निकल आएगी और अब हम लोगों को दसमलब लगाना है और दसमलब हम लोग कैसे लगाएंगे सबसे पहले हम लोग दसमलब के बाद वाले अंक देखेंगे कि कितने अंकों के बाद दसमलब लगा है इसमें दो अंकों के बाद लगा है लेकिन इसमें एक अंक के बाद लगा है तो इसको हम बढ़ाना होगा ना पर कितने अंको के बाद लगाना होगा दो नगों के बाद एक और दो और लोगों ने दूंको के बाद लगा दिया यह हमारा क्या हो गया इस question का answer हो गया यह आंगे बढ़ते हो next question देखते हैं next question हमारा लिखा है 0.36, 1.22, 4.8 का LCM क्या होगा अब हमें क्या निकालना है friends LCM निकालना है LCM निकालने से पहले friends हम लोग क्या करेंगे इसमें जो दसमलब लगा है इसको हम लोग पहले समान कर लेंगे और दसमलब अगर हम लोग हटाएंगे तो क्या करना पड़ेगा इस संख्या में हमें 100 से गुणा करना पड़ेगा 100 से गुणा करेंगे तो दसमलब हमारा हट जाएगा अगर इसमें 100 का गुणा किया है तो 100 का गुणा हमें इसमें भी करना पड़ेगा और इसमें भी करना पड़ेगा तो ज़ह हम लोग 1.0 दो में 100 का गॉणा करेंगे तो कितना हो जाएगा फ्रेंड 120 हो जाएगा अब 4.8 में करेंगे तो कितना हो जाएगा 480 हो जाएगा समझ में आया फ्रेंड C.L.न कैसे आई क्या किया हम लोगोंने सबसे पहले दसमलब को हटाया है क्या किया है दसमलब को हटाया है तो दसमलब को हटाने के लिए हम लोगों ने किया किया सभी में 100 से गुणा कर दिया जब इसमें 100 से गुणा किया तो 2-0 हमारे में दसमलब से हट गए दो जूरों आजाएएंगे तो दसमलब हमारा हट जाएगा, to कितना आ गया, छत्तिस आ गया, इसमें हम लोगों ने सौसेग गुना किया, तो दसमलब इसमें एक अंक के बाद लगा तो एक जीरों हमें मिल गई तो हमारी संख्या क्या निकलाई, एक सो बीस निकलाई, इसमें निकल आया अब आप लोगों को अच्छी से समझ में आया होगा चलिए आंगे बढ़ते हूं ने अच्कूशन देखते हैं नेश कुश्यन हमारा क्या लिखा है? 0.27, 1.8 तथा 0.30, 0.36 का HCF और LCM क्या होगा? इस कुश्यन में हम लोगों को HCF भी निकालना है और LCM भी निकालना है सबसे पहले हम लोग HCF निकालेंगे, क्या निकालेंगे? HCF निकालेंगे S.C.F. निकालने के लिए क्या condition होती है दोस्तों वे बड़ी से बड़ी संखिया गोखी सभी संखियां से विवाजित हो जाए वे हमारा संखिया का क्या निकाल आता है S.C.F. निकालाता है तो फ्रेंड इसमें दस अमलब के का बाद दो अंक्हें इसमें दसम्लब के बाद एक अंक हैं और इसमें दसम्लब के बाद तीन अंक हैं तो सबसे पहले हम लोगों को दसम्लब के बाद वाली संख्याओं को बरावर करना पड़ता है तो हम लोग कैसे बरावर कर सकते हैं सभी में हम लोग 1000 से गुणा कर देंगे क्या करेंगे सभी में हम लोग 1000 से गुणा कर देंगे तो हमारा दसंबलब सभी से हट जाएगा और संख्याइं समान हो जाएगी जब 0 दसंबलब 27 में 1000 से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा दो 170 हो जाएगा अब एक दसंबलब 8 में 1000 से गुणा करेंगे तो कितना हो गाएगा एक बिसक्तफ म सबसें यृव हमा तस तॉपलि तूपल जैर जाए गाएगा अर। हमें बड़ी से बड़ी से Nh घळएगा है तो वह चैनल ही जेरे निकल आएगाlerde 18 निकल आएगी, 18 हमारा 270 से भी कट जाएगा, 18 से उसे भी कट जाएगा और 36 से भी कट जाएगा, तो हमारा SCF क्या निकल आया, 18 निकल आया, लेकिन फ्रेंट्स स्टार्टिंग में हम लोगों ने 1000 से गुणा किया था, तो अब हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, 1000 से भाग क करना पड़ेगा, जब 18 का 1000 में भाग करेंगे, तो कितना हो जाएगा, 10 अमलब 3 अंक पहले लग जाएगा, तो हमारा SCF क्या निकल के आया, 0,018 समझ में आया दोस्तों, अब हम लोग क्या निकाल लेंगे, LCM निकाल लेंगे, क्या करेंगे, इनी संख्याओं का हम लोग LCM निकाल लेंगे, 27, 18 और 36, मतलब जो निकल के आया था, हम लोगों ने पहले SCF करा था, 270, 1800 और 36, इसका हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, LCM निकालना पड़ेगा, LCM हम लोग कैसे निकालेंगे, LCM हम लोग गोड़न खंड विदी से निकालेंगे, 270, 1800 और 36, इसका हमें क् लासा निकालना पड़ेगा एसे तो हम लोग लासा दो से निकालती हैं लेकन यह संख्या काफी बड़ी लिखिये तो इसको हम लोग थोड़ा सौट तरीखे से भी निकाल लेंगे सबसे पहले हम लोग क्या करेगे 18 में भाग देंगे जब 18 का हम लोग 270 में भाग देंगे तो कितना आएगा? 15 आएगा 18 का 800 में देंगे तो कितना आएगा? 10 आएगा 18 का 36 में देंगे तो कितना आएगा? 2 आएगा अब हम लोग किस से भाग देंगे? अब हम लोग 5 से भाग देंगे 5 तिया 15, 5 दूनी 10, 2 का 2 अब हम लोग किस से भाग देंगे अब हम लोग दो से भाग देंगे दो एकम दो दो एकम दो अब हम लोग किस से देंगे तीन से देंगे और उसके बाद हम लोग दस से देंगे तो ऐसे हमारा ना जो लासा निकलाया वैस जल्दे निकलाया जब बड़ी संख्या लिखी होती ह तो हमलोग सबसे बड़ी वाली संख्या से भाग देंके इसको छोटा रूप कर लेती है फिर जिससे हमारा कटा जाता है उससे हमलोग काट देती है यही हमारे संख्याओं का क्या निकलाता lazy लासा निकला है तो हमें क्या करना है इन सभी संख्याओं को गोड़ा करना है अठारे गोड़े पांच गोड़े दो गोड़े तीन और गोड़े दस तो अठारा पंचे कितना हो जाएगा फ्रेंट्स नब्य हो जाएगा तीन दूनी छे और छे में जब दस का गोड़ा करेंगे तो कितना हो अब लोगों ने स्टर्टिंग में क्या किया था एकजार से बाहप कर देंगे और अपना अंसर निकाल लेंगे कितने अंक के वाद असन्वर लगेगा तीन अंक के वाद लग जाएगा क्योंकि नीचे तीन जीरों है हमारे इस question का क्या हो जाएगा answer हो जाएगा समझ में आया दोस्तों कितनी असान तरीके हम लोगों ने इतनी बड़ी संख्याओं का भी हम लोगों ने रल्सियम और ऐसी अब निकालना सीख लिया चलिए आंगे बढ़ते हैं कुछ important question को देखते है पहला question हमारा लिखा है ABC और XYZ का मासा क्या होगा अब friends हमें ABC और XYZ का मासा निकालना है इस question को हम लोग कैसे solve करेंगे friends ये देखेंगे क्या इनमे ABC में और XYZ में कोई भी संख्या ऐसी है जो दूसरे को कट रही हो नई friends ऐसी कोई भी संख्या नहीं है जब कोई भी संख्या एक दूसरे को नहीं काटती है तो उसका मासा हमेशा friends क्या होता है एक होता है अगर कोई भी संख्या ऐसी लिखी है या अपर में संख्या लिखी है तीन पांस साथ तो उसका भी मासा हमारा क्या आएगा एक आएगा कोई विसम संख्या जैसे लिखी है जो एक दूसरे को नहीं काट रही है तो हमेशा जो एक दूसरे को ना काटे उनका मासा हमेशा एक ही ही होता है चलिए आंगे बढ़ते हैं और नेक्स कुशन देखते हैं नेक्स कुशन हमारा क्या लिखा है? जीरो तथा छै का HCF क्या होगा? अब हमें फ्रेंट जीरो और छै का मासा निकालना है तो हमें ऐसा संख्या धूननी है जो जीरो से भी कटे और छै से भी कटे तो फ्रेंट्स ऐसी कोई भी संख्या नहीं बनी है जो हमारी जीरो को भी काट सके और 6 को भी काट सके तो इसका मासा क्या होगा फ्रेंड्स ना 0 होगा ना 6 होगा और ना ही 1 होगा एक हमेशा व्य संख्या का मासा होता है जो किसी ना किसी संख्या से कट रही हो एक हमेशा एक से लेके जितनी भी अनंतक की गिंतियां होती उनसे कट जाती है लेकिन कभी 0 से 1 न एक दे देते हैं लेकिन यह इस question का answer नहीं है इस question का जो सही answer होगा वे आप परिवासित होगा तो कि जब 0 का हम लोग एक से भाग देंगे तो यह हमारा infinity बन जाता है और इसको हम लोग यात नहीं कर सकते हैं समझ में आया friend तो ऐसे question को आप लोग गलत मत कीजिएगा चलिए आ हमाई 20 से भी कटनी चाहिए 40 से भी कटनी चाहिए और 44 से भी कटनी चाहिए ऐसी संख्या हमारी क्या हो जाएगी हो जाएगी ऐसी संख्या हमारी 4 हो जाएगी लेकिन 4 हमारा इस question का answer नहीं है question क्या क्या है SCF का work अब हमें क्या करना है इस 4 का work करना है तो 4 का work कितना हो जाए आंसर भी हो जाएगा तो कैसे लगे आज के कुश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे अगर अच्छे लगे हो प्लीस लाइक सेयर और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को मांसी श्टडी चैनल और इससे समंदित समंदित और भी सवाल में आगे वाली क्लासिस में पढ़ाओंगी तो आप सारी वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पढ़ते रहिएगा थैंक यू सो मॉच